नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका मेरे खास प्रोग्राम राजनीतिक गलियारा में। आज का मुद्दा है varun gandhi। लगातार देखा जा रहा है कि varun gandhi इन दिनों काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में हैं अपने एक बयान को लेकर, जिसको लेकर हमने काफ़ी सारे खास रिपोर्ट्स आपके साथ साझा की थी। लेकिन अब कुछ ऐसे बयान भी उनके सामने आ रहे हैं जिसको लेकर वो अपनी पार्टी पर लगातार हमलावर हो रहे हैं। किसानों का मुद्दा उन्होंने उठा दिया और देखा जाए rahul gandhi ने भी एक समय पर किसानों का मुद्दा उठाया था। राजस्थान में भी वही चल रहा है, महाराष्ट्र में भी वही चल रहा है, अलग अलग जगहों पर सेम मुद्दा चल रहा है किसानों को लेकर। एक तरफ varun gandhi यहाँ पर अपनी पार्टी के साथ नाराजगी दिखाते नजर आते हैं। अब सामने खुला है कि उन्हें मुख्यमंत्री बनना था, उन्हें आगे नहीं किया गया था, जिसकी वजह से उनकी नाराजगी देखने को मिली। उनकी मां maneka gandhi को मंत्री तो बनाया गया, लेकिन उसके बाद वो पद भी उनसे छीन लिया गया, उसको लेकर अलग नाराजगी है। यहाँ पर bharatjodoyatra में शामिल होंगे नहीं होंगे, उसको लेकर एक सवाल है। कहा यह जा रहा था varun gandhi की तरफ से कि हमें देश को जोड़ना है, तोड़ना नहीं है, और यहाँ पर हमारी पार्टी क्या करिए, देश को तोड़ने वाली काम तोड़ने वाला काम कर रही है और साथ ही साथ यहाँ पर हिंदू मुस्लिम के नारे लगाते हैं। इस तरीके की तमाम बातें उन्होंने की थी, जिसको लेकर कहीं ना कहीं उनकी पार्टी से नाराजगी देखने को मिली थी। अब उसके बाद कयास ये लगने लगे कहीं congress पार्टी में वापसी तो नहीं करेंगे, क्योंकि उनके जो बयान थे और यहाँ पर rahul gandhi के जो बयान थे वो मिलते जुलते नजर आ रहे थे। जब उनसे पूछा गया, यानी कि rahul gandhi से, क्या varun gandhi congress में आएंगे, तो उन्होंने कहा कि खड़गे जी से पूछेगा ये सवाल, मैं जवाब नहीं दे सकता, लेकिन हाँ bharatjodoyatra में जुड़ना है तो स्वागत है उनका। तो इसी मुद्दे पर बात करेंगे varun gandhi को लेकर। मेरे साथ कपिल भी यहाँ पर है, उनसे ही सर पहले सवाल ले लेते हैं। या varun gandhi जिस तरीके से लगातार अपनी ही पार्टी पर हमलावर होते नजर आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं लगता कि अगर इतनी ही परेशानी थी तो उन्हें समय रहते पहले ही इस्तीफा दे देना चाहिए था?
बिल्कुल, समय रहते इस्तीफ़ा तो दे देना चाहिए था, लेकिन कहीं न कहीं वो ये सोच रहे थे कि अब मुझे कोई बड़ा पद दिया जा सकता है या फिर मुझे मुख्यमंत्री के पद पर आगे बढ़ाया जा सकता है मेरा नाम। तो उस तरह की चीज़ें जब उन्हें लगा कि अब भाजपा में रहकर भी उनका कोई मान सम्मान नहीं है या फिर उस तरह की चीज़ें उनके साथ नहीं हो रही हैं, तब जाकर उन्होंने कहीं ना कहीं फैसला लिया है। और जैसा कि हमने बीते दिनों देखा कि भाजपा की चूंकि सरकार है तो योगी सरकार अपनी ही सरकार पर कोई तब निशाना साधता है जब उसे लगता है कि या तो मेरी मांगें पार्टी में पूरी नहीं हो रही या फिर वो बाहर जाना चाहते हैं। तो फिलहाल जो है वो varun gandhi कुछ कुछ इसी तरह की चीज़ें जो है वो करते हुए नजर आ रहे हैं।
यानी कि अगर देखा जाए यहाँ पर तो कहीं ना कहीं आ, उनका इंतजार की यहाँ पर अति हो रही थी, इस वजह से उन्होंने इस तरीके की बातें कहना शुरू कर दिया। लेकिन अगर देखा जाए यहाँ पर तो आ, उनका एक जब ये बयान सामने आया था, जब ये खबर सामने आई कि उन्हें मुख्यमंत्री बनना था उस समय पर और आ, उनको लेकर यहाँ पोस्टर भी छप गए थे, लेकिन उन्हें वो पद नहीं दिया गया। नाराजगी देखने को देखा जाए तो तब से देखने को मिल रही थी उनकी नाराजगी। लेकिन अब यहाँ पर congress में वापसी को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं कि अगर congress में वापसी करते हैं तो इससे bjp को नुकसान नहीं होगा, लेकिन congress को फायदा होगा। तो उसको लेकर क्या लगता है, क्या आखिरकार फायदा हो सकता है?
बिल्कुल, अगर हम बात करें भाजपा की तो तमाम बड़े नेता हैं। यूपी की बात करी जाए या फिर देश के अलग-अलग जहां-जहां उनकी सरकार है, विधानसभा राज्यों की बात करी जाए तो उनके पास तमाम बड़े नेता हैं। लेकिन अगर congress की बात करी जाए तो जिस तरह से हमने बीते दिनों दिनों देखा कि कपिल सिब्बल से लेकर गुलाम नबी आज़ाद ऐसे बड़े बड़े नेता जो है वो पार्टी छोड़कर चले गए, तो इससे कहीं ना कहीं कांग्रेस को नुकसान हुआ है। और फिलहाल कांग्रेस यही सोच रही है कि अगर गांधी परिवार एकजुट हो जाता है, वरुण गांधी जो है वो पार्टी में वापस आ जाते हैं, तो इससे कहीं ना कहीं पार्टी मजबूत होगी और वो भरोसा कर पाएंगे, क्योंकि वरुण गांधी के पास काफ़ी अनुभव है, क्योंकि वो खुद ये बोल रहे थे कि मैं मुख्यमंत्री बनना चाहता था, तो आप समझ लीजिए कि उनके पास अनुभव की कोई कमी नहीं है और यही अनुभव कहीं ना कहीं जो है वो कांग्रेस ढूंढ रही होगी। और पिछली हमने खास रिपोर्ट में जब बात करी थी तो ये चर्चा हमने की थी कि जिस तरह से वरुण गांधी यूपी से बिलोंग करते हैं, यानी कि पीलीभीत से सांसद हैं, तो वो कहीं ना कहीं जो है उनकी पकड़ जो है यूपी पर अच्छी खासी, उनके पास कार्यकर्ता हैं, तो आने वाले समय में ये भी हो सकता है कि कांग्रेस जो है वो वरुण गांधी को यूपी पूरा दे दे और ये कहे कि यहाँ ये जो इसकी सत्ता है ये आप संभालिए और सरकार हमारी बनाइए, तो ये एक दांव जरूर कांग्रेस खेलती हुई नजर आएगी।
तो मतलब कि ऐसा हो सकता है कि पूरा यूपी कहीं ना कहीं यहाँ पर वरुण गांधी के हाथों में सौंप दे अगर वो कांग्रेस में वापसी करते हैं। तो शुक्रिया कपिल आपका। यहाँ पर और भी जानकारियां सामने आती है, कहा जा रहा है कि priyanka gandhi से बातचीत हुआ करती थी उनकी, इस तरीके की बात सामने आ रही है कि पहले यहाँ पर राजनीतिक बातें होती थी, अब पारिवारिक बातें होती है, तो काफी तरह, काफी तरह के यहाँ पर खुलासे होते नजर आ रहे हैं। तो दीपक मेरे साथ है, उनसे भी यही सवाल करेंगे वरुण गांधी को लेकर। अब यहाँ पर उन्होंने कहा कि पीलीभीत के जो किसान है वो लगातार परेशान है यहाँ पर अपनी ही सरकार से, तो यहाँ पर उन्हें कहीं ना कहीं एक सॉल्यूशन मिलना चाहिए जो सरकार नहीं दे पा रही है, यहाँ पर किसी और सरकार की उम्मीद की जा रही है। तो क्या लगता है इस बात, इस, इन बातों से भी कहीं ना कहीं कांग्रेस पर निशाना बन रहा है वरुण का?
देखिए, varun gandhi जब भी शुरुआत से अगर देखा जाए तो उनका रुख समाज सेवा के लिए रहा, जैसा गांधी परिवार करते आए हैं, समाज की सेवा करना उनका पहला कदम रहता है। लेकिन बात maneka gandhi से शुरू हुई थी, maneka gandhi पहले भारतीय जनता पार्टी की ओर रुख करी, फिर उसके बाद varun gandhi को वहाँ पर जिम्मेदारियाँ मिलनी शुरू हो गई। सात बार लोकसभा की तरफ से यहाँ पर चुनी गई, भारतीय जनता पार्टी की टिकट से ही यहाँ पर, उससे पहले निर्दलीय और उससे पहले तमाम पार्टियों के साथ रही maneka gandhi. लेकिन बात varun gandhi की आ रही है, उनके फैसलों की आ रही है, तो varun gandhi लगातार ट्वीट या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपनी बातें रखते हैं और ना सिर्फ वहाँ पर बातें रखते हैं बल्कि जनसभाओं में जब भी मौका मिलता है तो बातें करते नजर आते हैं। सबको उम्मीद थी कि राहुल की bharatjodoyatra उत्तर प्रदेश से गुजरेगी तो varun gandhi की थोड़ी और चर्चा होगी, वो शामिल हो सकते हैं या नहीं, क्योंकि राहुल ने पहला कदम आगे बढ़ाया। जब varun gandhi को लेकर उनसे सवाल सवाल किया गया तो चाहते तो मना कर देते, क्योंकि अगर बात आती है पार्टी छोड़ के चले जाने वाले नेताओं की, जब सिंधिया से उनसे सवाल किए जाते हैं सिंधिया को लेकर, यहाँ पर हम किसी और की कंपैरिजन नहीं करेंगे लेकिन एक एग्जाम्पल देंगे कि सिंधिया को लेकर जब बात आई, गुलाम नबी आज़ाद को लेकर बात आई या फिर हार्दिक पटेल को लेकर बात आई, तो राहुल और उनके मंत्रियों ने ये बात कही कि जो बिके हुए हैं, जो पार्टी छोड़कर गए, जिनमें bjp से लड़ने की ताकत नहीं थी, वो यहाँ पर पार्टी छोड़ गए, लेकिन जो हमारे साथ रहना चाहते हैं वो आज भी खड़े हैं। varun gandhi को लेकर उन्होंने कहा था कि varun gandhi अभी भारतीय जनता पार्टी में है, अगर वापस आते हैं मेरी यहाँ पर इस यात्रा का समर्थन करते हैं तो उन्हें दिक्कत हो सकती है, लेकिन अगर कोई आना चाहता है तो हम रोकेंगे भी नहीं, ये बात उन्होंने साफ कर दी। लेकिन अब जिस तरीके से एक मुद्दे को लेकर यहाँ पर बहुत बड़ी आवाज़ उठाई जाएगी, किसान मुद्दा जो बनता जा रहा है किसान को लेकर, किसान अपने लिए आवाज़ उठा रहे हैं लेकिन उनकी आवाज़ सुनी नहीं जा रही, तो जिसके लिए यानी किसान जिसके लिए सेवा करते हैं, जिसके लिए उनका कर्म प्रधान है, उसके लिए वही लोग आज किसान के लिए आवाज़ बनते नजर आ रहे हैं, ताकि किसानों को कोई दिक्कत ना हो। किसान हो गए, हमारे देश के सैनिक हो गए, ऐसे मुद्दे लगातार बनाए जाते हैं।
लेकिन अब दीपक यहाँ पर अगर देखा जाए एक और जानकारी सामने आई थी, कहा यह जा रहा था कि वरुण गांधी maneka gandhi को कांग्रेस में नहीं रहना था, इसलिए उन्होंने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया और तब पार्टी के लोगों ने उन्हें करने भी दिया।
जी।
लेकिन अब यहाँ पर जिम्मेदारियां देकर छीन लेना और जिम्मेदारियां नहीं देना इसलिए हो रहा है क्योंकि आखिरकार ये दोनों लोग हैं तो गांधी परिवार के ही, और गांधी परिवार और बीजेपी में किस तरीके से यहाँ पर मनमुटाव है, लड़ाई है कह लीजिए, तो वो कहीं ना कहीं अब वरुण गांधी पर वो उसका भार पड़ता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको भी क्या यही लगता है कि यही रीजन है कि वो गांधी परिवार से इसलिए आगे नहीं किया जा रहा?
देखिए, अगर वरुण गांधी की बात आती है, गांधी परिवार किसी की बात आती है, तो फिर यहाँ पर चर्चा तो होनी नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अगर परिवारवाद की बात करें तो शायद ये भारतीय जनता पार्टी नहीं करती है, वो खुद ही ये बयान देते हैं। लेकिन बात जब दूसरे परिवार की आ रही है, गांधी परिवार की आ रही है, जो एक परिवार गांधी परिवार मिलकर, अ, केंद्र सरकार से बीजेपी को हटाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है, तो गांधी परिवार का असर ऐसे नहीं तो वैसे बदला लिया जाता है, ये हर कोई जानता है। लेकिन इसको एक मुद्दा बना देना ये सही नहीं है, क्योंकि maneka gandhi पर कोई दबाव नहीं है, varun gandhi पर भारतीय जनता पार्टी का कोई दबाव नहीं है। जैसे उन्होंने कांग्रेस छोड़ी थी वैसे बीजेपी भी छोड़ सकते हैं। अगर कोई दबाव होता या इनसे ज़बरदस्ती कोई पद छीने जाते या कोई जिम्मेदारी नहीं दी जाती तो वहाँ पर भी ये सब कदम उठाए जा सकते थे, लेकिन वो बने हुए हैं। किसी उम्मीद बंधे होंगे या फिर, अ, कोई बड़ी बातें, बड़ी बातें बैठकों में हुई होंगी, तो ये सारी बात, अ, मेनका और वरुण तक ही सीमित है। इन पर कोई दबाव, जब कांग्रेस छोड़ सकते हैं तो बीजेपी छोड़ना तो उनके लिए शायद और भी आसान हो।
एक छोटा आखिरी सवाल, यहाँ पर कांग्रेस में वापसी को लेकर लगातार खबरें सामने आ रही है, वरुण क्या आपको क्या लगता है कि कांग्रेस में वापसी करेंगे और फायदा और नुकसान किसको होगा?
देखिए, अगर कांग्रेस में वापसी करते हैं तो ज़रूरी सी बात है कि ऐसे समय पर वापसी होगी जब, अ, bharatjodoyatra के ज़रिए भारत जोड़ने की बात हो रही है। और varun gandhi ने भी ये कहा था कि उन्होंने कांग्रेस से दिक्कत नहीं या किसी भी पार्टी से दिक्कत नहीं, दिक्कत उनसे है जो भ्रष्टाचार और तमाम मुद्दों को आगे बढ़ाते हैं। तो varun gandhi कांग्रेस में वापसी करते हैं या नहीं, ये तो उनका अपना खुद का पर्सनल डिसीजन रहेगा, इस पर तो कोई भी राय सलाह मशवरा ना दिया जाए तो बेहतर रहेगा। और दूसरी बड़ी बात ये निकल कर आती है कि अगर varun gandhi वापसी करते हैं तो बीजेपी को नुकसान होगा या नहीं। जैसा कि आपका ही इससे पहले वाला क्वेश्चन वही आंसर बन जाता है कि बीजेपी जिम्मेदारी दे रही है फिर छीन भी रही है, तो बीजेपी को नुकसान होगा नहीं, क्योंकि इतने बड़े कोई मंत्री पद पर शायद अभी है भी नहीं कि बीजेपी को पूरी तरीके से नुकसान कर जाए, बर्बाद कर जाए, तो वो शायद एक फर्क पड़े।
जी। जी। यहाँ पर दीपक ने भी अपनी बात रखी, कपिल ने भी रखी थी कि यहाँ पर फायदा होगा या नुकसान, उसको लेकर तो हम ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते क्योंकि वरुण गांधी इस वक्त सुर्खियों में ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर उन पर डिपेंड करता है कि वो यहाँ पर बीजेपी में ही रहना चाहेंगे या फिर कांग्रेस में जाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं सवाल इसी तरीके का बार बार उठ रहा है क्योंकि लगातार अपनी ही पार्टी पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं। मैं आपकी राय पूछूंगी, आप क्या चाहते हैं कि varun gandhi क्या करे, कांग्रेस में जाए या फिर बीजेपी में रह जाए? इस पर राय जरूर दीजिएगा और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए next9news।